मुलाना विधानसभा सीट से नागरा दंपति का दावा मजबूत। नागरा दंपति सहित छियालीस ने कांग्रेस की टिकट के लिए किया आवेदन। हरियाणा में विधानसभा चुनाव की तारीख तय हो चुकी है। अब सभी राजनीतिक दल अपने अपने योग्य उम्मीदवारों की तलाश कर रहे हैं। इसी कड़ी में कांग्रेस पार्टी के द्वारा भी हरियाणा की नब्बे विधानसभा सीटों में कांग्रेस से टिकट मांगने वाले नेताओं से आवेदन करवाया गया था। विधानसभा मुलाना की बात करें तो यहाँ से छियालीस नेताओं के द्वारा कांग्रेस की टिकट मांगी गई है। बता दें कि यह सीट रिजर्व सीट है और यहाँ से मौजूदा समय में सांसद वरुण चौधरी विधायक हुआ करते थे। अब इस सीट से छियालीस नेता कांग्रेस पार्टी से टिकट मांग रहे हैं। इन छियालीस नेताओं में नागरा दंपति का दावा भी मजबूत माना जा रहा है। बता दें कि एडवोकेट माला सिंह नागरा, एडवोकेट अश्वनी नागरा के द्वारा मुलाना सीट से कांग्रेस पार्टी की टिकट के लिए अपनी दावेदारी पेश की गई है। कौन है नागरा दंपति, क्या है राजनीतिक जीवन? Advocate advocate Mala Singh Nagra. Advocate Mala Singh Nagra मौजूदा समय में पंचकुला से कांग्रेस पार्टी की जिला परिषद की सदस्य हैं और आगामी समय में पंचकुला जिला परिषद से चेयरमैन पद की प्रबल दावेदार है। इसके साथ ही लोकसभा चुनाव के दौरान अम्बाला लोकसभा में प्रभारी की अहम भूमिका निभा चुकी है। मौजूदा समय में हरियाणा प्रदेश महिला कांग्रेस की प्रदेश महासचिव के पद पर कार्यरत हैं। Advocate Ashwani Nagra All India Bar Association के वाइस प्रेसिडेंट रहे एडवोकेट अश्वनी नागरा किसी भी परिचय के मोहताज नहीं है। एडवोकेट अश्वनी नागरा इससे पहले भी एक बार विधानसभा चुनाव लड़कर विरोधियों के खेमे में हलचल पैदा कर चुके हैं। मौजूदा समय की बात की जाए तो स्टेट कोऑर्डिनेटर हरियाणा प्रदेश Congress committee, legal, human rights and RTI department के पद पर नियुक्त था। इसके साथ ही स्टेट सेक्रेटरी राजीव गांधी पंचायती राज संगठन हरियाणा, प्रदेश उपाध्यक्ष All India Bar Association Haryana के पद पर कार्यरत है। नागरा दंपति का पूरा परिवार लोगों को न्याय दिलाने के लिए हमेशा लड़ाई लड़ता आया है और पूरे परिवार में सभी एडवोकेट हैं। मुलाना विधानसभा सीट पर उनकी प्रबल दावेदारी इसलिए भी मानी जाती है कि उनके पारिवारिक सदस्य अमन कुमार नागरा यहां से सांसद रह चुके हैं। अब देखने वाली बात ये होगी कि कांग्रेस पार्टी मुलाना विधानसभा सीट से किसे उम्मीदवार बनाती है।